का पल्ला निकलने के बाद ये कपड़ा बचा हुआ है, यहाँ पे रख लेंगे हम अपना। हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज मैं आपको बताऊंगी हर साइज़ की कटोरी की कटिंग एंड स्टिचिंग। तो देखिए, कुछ लोगों के सवाल हैं कि हमें छत्तीस चेस्ट की कटोरी कैसे निकालनी है और चालीस चेस्ट की कैसे निकालनी है, बत्तीस चेस्ट की कैसे निकालनी है। तो देखिए, तरीका एक ही है, बस आपको समझना है और इस वीडियो को आपको पूरा देखना है, जब ही आपके अच्छे से समझ में आएगा। तो देखिए, सबसे पहले आपको क्या-क्या लेना है। एक तो ब्लाउज का कपड़ा लेना है, वो अस्सी सेंटीमीटर होना चाहिए, और एक आपको अखबार या पुराना कोई कपड़ा लेना है। तो ये पुराना कपड़ा हम इसलिए लेते हैं क्योंकि जो हम कटोरी की कटिंग करते हैं, अगर आप नए हैं तो आपको इस तरीके से ही कटोरी की कटिंग करनी है। जब आप सिल सिल के आपको अभ्यास हो जाएगा, आपको अंदाज हो जाएगा कि एक कटोरी की कटिंग कैसे की जाती है, तो आपको जो एक कटिंग करती है वो ही आपके बाद में काम आएगी। उसको रख के ही आप कितनी भी चेस्ट का ब्लाउज बना सकते हैं, चाहे वो छत्तीस चेस्ट का हो या अड़तीस चेस्ट का हो। तो मैं आपको आज भी दोनों तरीके बताऊंगी हर साइज की कटोरी कटिंग करने के। तो देखिए, सबसे पहले आपको अपने ब्लाउज का नाप लेना है। उसको आपको अच्छे से रखना है इस तरीके से। अब देखिए, यहाँ से आपको चेस्ट का नाप लेना है। तो इसकी चेस्ट है वो अठारह है और शोल्डर है साढ़े ग्यारह इंच शोल्डर है, यानी कि बारह इंच रख लो, बारह इंच शोल्डर है। अब इसकी लंबाई का नाप लेना है। इसकी जो पीछे की लंबाई है वो साढ़े तेरह इंच है। अब देखिए, हमें तीन नाप जरूरी है, चेस्ट का और लंबाई का और ये शोल्डर का। ये तीन नाप हमारे होने के बाद अब हम निशान लगाएंगे अपनी निशान लगाएंगे अपने फिटिंग का। ये कपड़े को हमें करके रखना है और कपड़ा हमारा लंबाई में डबल होना चाहिए। जैसे एक किनारी है वो इधर की साइड आनी चाहिए, देखिए इस तरीके से। तो लंबाई में हमें कपड़े को डबल करना है। हमने लंबाई में कपड़े को डबल कर लिया है और ये अस्सी सेंटीमीटर है।
अब हम निशान लगाएंगे अपनी लंबाई का। जितनी हमारी लंबाई है, जैसे हम यहाँ पे अंदर के लिए चाहिए हमें कपड़ा एक इंच, तो हम यहाँ पे ले लेंगे डेढ़ इंच। ये डेढ़ इंच हमारा कपड़ा एक्स्ट्रा रहेगा, वो इसको अंदर के साथ दबाएंगे तुरपाई के लिए। एक इंच, आधा इंच हमारा यहाँ पे शोल्डर में चला जाएगा। अब हम ले लेंगे अपनी लंबाई। तो जैसे हमारी लंबाई साढ़े तेरह इंच है तो साढ़े तेरह इंच पे हम यहाँ पे निशान लगा लेंगे। उसके बाद जैसे हमारे बारह इंच के शोल्डर थे तो हम यहाँ पे छः इंच पे निशान लगा लेंगे। अब लगाएंगे चेस्ट का। तो देखिए जैसे हमारी अठारह चेस्ट है तो उसका आधा करेंगे तो नौ इंच होगा, तो हम यहाँ पे नौ इंच पे निशान लगा लेंगे। अब आरोमल लेंगे हम छः इंच के, इसको हमें छः इंच लेना है आरोमल। और देखिए इंची टेप को हम यहाँ पे रखेंगे एक इंच पे, क्योंकि इसका गला है वो छोटा है। अगर आप यहाँ पे डीप गला बनाएंगे तो आधा इंच रखेंगे, क्योंकि जब डीप गला बनाते हैं तो गला वो फैलता है। अगर यहाँ पे हम कपड़ा ज़्यादा रखेंगे तो यहाँ पे झोल आ जाएगी। तो हमें यहाँ पे डीप गले के लिए आधा इंच की इस तरीके से गोलाई देनी है। अगर हम गला छोटा बना रहे हैं छः इंच का, तो हम यहाँ पे एक इंच की गोलाई देंगे। ये सब बातें आपको समझनी है। अब हम यहाँ पे गुंजाइश ले लेंगे एक इंच, जो हमारा सिलाई में जाएगा। अब हम यहाँ पे लेंगे गले की चौड़ाई ढाई इंच की, गले की लंबाई छः इंच, चौकुटा निशान बना लेंगे। उसके बाद यहाँ से गोलाई का शेप। अब देखिए ये तो हमारी गुंजाइश है। अब हम यहाँ पे कमर का निशान लगा लेंगे, जो प्लेट डालती है पीछे की, तो यहाँ पे पाँच इंच पे निशान लगा लेंगे। ये हमारी पीछे की प्लेट रहेगी, ये पीछे की प्लेट है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। पे हम कैंची का कट लगा देंगे पीछे की प्लेट पे। अब पीछे का तो पल्लर हमारा बराबर निकल आया है। अब हमें एक कपड़ा, पीछे वाला जो कपड़ा, पीछे का जो पल्लर है वो हम एक अखबार या पुराने कपड़े पर रख लेंगे। देखिए पीछे के पल्लर से आगे की लंबाई हमें दो इंच ज़्यादा लेनी है और बाकी सब हम इसी के बराबर कटिंग कर लेंगे।
ये पीछे के बराबर हमने आगे की कटिंग कर ली है, यहाँ पे भी बराबर, बस दो इंच लंबाई में हमारा कपड़ा ज़्यादा है। अब लगाएंगे हम इसमें निशान। तो देखिए पहले हमें यहाँ पे तीरे का निशान लगाना है, तो तीरे का निशान हम तेरह इंच पे लगाएंगे। तो हम हमेशा यहाँ पे तेरह इंच या साढ़े तेरह इंच या ज़्यादा चेस्ट है तो चौदह इंच, इतना ही हमें निशान लगाना है, तेरह से हमें कम नहीं लेना है। तो ये हमारा यहाँ पे तेरह इंच पे तीरे का निशान हो गया। अब हम यहाँ पे लेंगे एक इंच इसकी शेप के लिए, ये हमारा शेप हो गया। अब देखिए एक एक बात मैं आपको बहुत आसानी से बता रही हूँ। पहले आपको तीरे का निशान लगाना है, उसके बाद एक इंच लेना है जिससे यहाँ पे शेप आ जाए तीरे का। अब आपको निकालना है अपनी फिटिंग का कपड़ा। तो जो हमारा फिटिंग का कपड़ा है वो नौ इंच है। बाकी ये कपड़े को हम यहाँ पे रखेंगे सिलाई के लिए। अब देखिए ये हमारा नौ इंच कपड़ा है, तो हम इसमें इस कपड़े को तीन भागों में बांटेंगे। तो थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन। तो तीन का जब हम पाड़ा पड़ेंगे तो तीन इंच तो हम यहाँ पे रखेंगे और छः इंच हम यहाँ पे रखेंगे। देखिए आपके समझ में आ रहा है ना। देखिए हमें अपनी फिटिंग का कपड़ा निकालना है, तो वो हमारा फिटिंग का कपड़ा है वो नौ इंच का है। उसके बाद हम उसको तीन भागों में बांट लेंगे। तो छः इंच हम इधर की साइड रखेंगे, दो भाग इधर रखेंगे, एक भाग इधर रखेंगे। तो छः इंच की हमारी कटोरी बनेगी, एक जो तीन एक भाग का हमारा यहाँ पे तीरा रहेगा। और ये कपड़ा है जो हमारा सिलाई के लिए वो हमारा अलग है। तो हमने यहाँ पे तीन इंच पे ये निशान लगा लिया। छः इंच हमारा यहाँ पे कटोरी का है। अब हम यहाँ पे लगाएंगे पाँच इंच पे निशान। पाँच इंच पे हम इस तरीके से इसको मिला लेंगे और यहाँ पे हमारा होना चाहिए दो इंच। आधा इंच हम यहाँ पे गोलाई में कटिंग कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पे झोल आती है इसलिए। अब देखिए कितना सिंपल तरीका है कटोरी निकालने का। इसी तरीके से आपको पहले कटिंग करनी है और भी इसमें बहुत सारे तरीके हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो देखिए ये हमारा तीरा बगली का और ये नीचे का तीरा, ये हमारा बराबर आ गया है। बस हमें कटोरी की सही से कटिंग करनी है, वो मैं अभी आपको बाद में बताऊंगी। पहले हम ये तीरे की कटिंग कर लें।
का तीरा एकदम से और नीचे का तीरा। अब हम कटिंग करेंगे कटोरी की। नीचे का पल्ला निकलने के बाद ये कपड़ा बचा हुआ है, यहाँ पे रख लेंगे हम अपना तीरा। ये हमारा नीचे वाला तीरा है। हमें रखनी है अपनी कटोरी, तो कटोरी को हमें तिरछा रखना है, इस तरीके से तिरछा रखेंगे। तो देखिए हमें कटोरी जो प्लेट के लिए कपड़ा चाहिए वो बढ़ाना है। तो देखिए एक इंच हम यहाँ पे लेंगे और एक इंच हमें यहाँ पे लेना है। अब उसके बाद देखिए हम इसमें इस तरीके से निशान लगा लेंगे। बस हमें एक इंच बढ़ाना है यहाँ पे प्लेट के लिए और यहाँ पे भी। अब नीचे की साइड हम बढ़ाएंगे यहाँ पे डेढ़ इंच, यहाँ से हमें बीच में डेढ़ इंच बढ़ाना है। अब देखिए यहाँ पे हम इसको इस तरीके से गोलाई में इस तरीके से मिला देंगे। इससे क्या है, हमारा यहाँ पे तिरछापन आ जाएगा। अब देखिए हमें नीचे से पहले कटिंग करनी है इस तरीके से। हम यहाँ आएंगे प्लेट का निशान, तो यहाँ पे देखिए हमारी ये कटोरी एकदम सही कटी है। तो इसको हमें इस तरीके से डबल करके यहाँ पे निशान लगा लेंगे प्लेट का। अब यहाँ पे हम प्लेट डालेंगे तो कितनी चौड़ाई लेनी है, तो हम यहाँ पे अपनी मर्जी से प्लेट का पफ बना सकते हैं। जैसे कुछ लोगों को पफ ज़्यादा पसंद है तो वो यहाँ पे डेढ़ इंच की सिलाई लगा सकता है। अगर आप लोगों को कम पफ पसंद है तो यहाँ पे आप एक इंच पे निशान लगा लें इस तरीके से। और इसकी लंबाई आपको रखनी है वो तीन इंच की रखनी है। तो यहाँ पे आप एक इंच पे डबल करके एक इंच पे निशान लगाएंगे और इसको कम करते हुए इस तरीके से उतारेंगे। तो इससे क्या है, एकदम इसका पफ अच्छा आ जाएगा। अब ये हमारी कटोरी की कटिंग हो गई। अगर आप छत्तीस चेस्ट का ब्लाउज काटना चाहते हैं, बार-बार आप इस तरीके से कटिंग नहीं करना चाहते हैं, तो एक कटोरी की कटिंग आपको एक अच्छे कपड़े पे करनी है। इसको तो आप उठा के इसको आप इसको तो आपको यूज में नहीं लेना है, बस ये आपकी अच्छी कटिंग है तो आप इस पर एक कपड़े पे कटिंग कर लें। इससे क्या है कि जब भी आप छत्तीस चेस्ट का ब्लाउज बनाएंगे तो आप इसको रख के निकाल लेंगे, फिर आपको पुराने कपड़े की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ना ही अखबार की। चाहे वो छत्तीस चेस्ट का ब्लाउज है या चालीस चेस्ट का, इसी तरीके से आपको कटिंग इसी तरीके से आपको कटिंग करके रखनी है। तो इसी को बोलते हैं फर्मा कटिंग, और इसी से आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर आप चालीस चेस्ट का ब्लाउज बनाएंगे तो इसमें आपको थोड़ा सा एक एक इंच कपड़ा बढ़ाना है। पीछे का पल्लर है उसमें भी बढ़ाना है और आगे का पल्लर है उसमें भी बढ़ाना है। जैसे ये हमारा पीछे का पल्लर है, जैसे हमारा पीछे का पल्लर है तो हमें चालीस चेस्ट का ब्लाउज बनाना है। तो देखिए जब आप पीछे का पल्लर निकालेंगे तो बस आपको यहाँ पे चेस्ट का नाप बढ़ाना है। कठिनाई आती है तो वो एक कटोरी काटने में कठिनाई आती है, तो इसको आप रख के थोड़ा सा बढ़ा, थोड़ा सा ही बढ़ाना है आपको, और वो भी मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से बढ़ाना है। तो देखिए जैसे ये हमारी फर्मा कटिंग है तो आपको इस तरीके से रखना है तिरछा कपड़े के ऊपर, और यहाँ पे आप तीरा रख लेंगे। बस आपको पीछे का पल्ला निकालना है, उसके बाद आपको रखना है ये बगली का तीरा। तो इसी से आप थोड़ा सा यहाँ पे आपको बढ़ाना है आधा इंच, और यहाँ पे बढ़ाना है आपको सिलाई के लिए। जैसे ये हमारी जो कटिंग है आप इसको इस तरीके से रख लेंगे। तो देखिए यहाँ पे आप देखेंगे कि ये हमारा पूरा कपड़ा कितना है। तो देखिए यहाँ पे हमारा ये दस इंच है, साढ़े दस इंच है, तो आधा इंच हमारा यहाँ पे सिलाई में चला जाएगा, तो पूरा कपड़ा दस इंच है। तो जब हम कटिंग करेंगे तो यहाँ पे बढ़ा लेंगे। चालीस चेस्ट का ब्लाउज बनाएंगे तो देखिए यहाँ पे ये बगली वाला जो तीरा है इसको बढ़ा लेंगे चालीस चेस्ट के लिए, और आधा आधा इंच हम यहाँ पे कटोरी को बढ़ा लेंगे। जब कटिंग करेंगे तो देखिए यहाँ से हमें आधा आधा इंच ये कटोरी को बढ़ाना है और बाकी हमें सब इसी के बराबर रखना है। तो इसी को बोलते हैं फर्मा कटिंग। तो इसी के इसी से आप छत्तीस चेस्ट की कटिंग कर सकते हैं, चालीस चेस्ट की कटिंग कर सकते हैं।
चौथी चेस्ट की भी कटिंग कर सकते हैं। चौथी चेस्ट के लिए आपको क्या करना है, इससे थोड़ा सा आधा आधा इंच कम काटना है कटोरी को। ऐसे निशान लगाना है आपको, इससे थोड़ा आधा आधा इंच कम, आधा आधा इंच कम निशान लगाने के बाद आपका छोटा बन जाएगा कटोरी। तो इसी से आप कम ज़्यादा चेस्ट का Blouse Cutting कर सकते हैं। और ऐसे ही आपको तीरे का भी निशान लगाना है आधा आधा इंच। यहाँ पे तो आप इतना ही रखेंगे, आरोमल पे भी आप इतना ही रखेंगे, बस यहाँ पे भी आपको इतना ही रखना है, बस यहाँ पे आपको कम करना है, जैसे चौथे चेस्ट का ब्लाउज बनाएंगे उसके लिए। तो अब मुझे बगली का तीरा निकालना है। तो देखिए ये हमारा नीचे का तीरा है और ये कट कटोरी है हमारी, और ये हमारी बिल्कुल सही कटिंग है। तो इसको हम अच्छे से रख लेंगे। जब भी हमें चालीस चेस्ट या छत्तीस चेस्ट का ब्लाउज काटना है तो इसी को रख के हमें कटिंग करनी है। पीछे का पल्ला निकालना है, उसके बाद ये फर्मा कटिंग है, इसको रख के हम बड़ी आसानी से कटिंग कर लेंगे। और ये हमारी कटोरी निकल है। अब हमें बगली का तीरा निकालना है। तो ये हमारा ये बगली का तीरा है, तो इसको हम यहाँ पे रख लेंगे और इसी के बराबर कटिंग करनी है हमें, कम ज़्यादा नहीं लेना है क्योंकि ये हमारा बिल्कुल सही कटा हुआ है, इसमें ही हमारी गुंजाइश है। पहले लंबाई लेंगे बाजू के लिए, पहले हमें अपनी बाजू की लंबाई का नाप लेना है। तो देखिए यहाँ पे इसकी जो लंबाई है वो पाँच इंच है, कपड़े की लंबाई हमारी पाँच इंच है। तो हम यहाँ पे ले लेंगे साढ़े छः इंच लंबाई, क्योंकि सिलाई में भी जाएगा। अब देखिए ये हमारी लंबाई हो गई साढ़े छः इंच, एक इंच हमारा सिलाई में नीचे जाएगा, आधा इंच ऊपर जाएगा, तो डेढ़ इंच हमारा कपड़ा वैसे ही चला जाएगा और पाँच इंच की हमारी ये बाजू तैयार हो जाएगी। अब हमें कपड़े की चौड़ाई लेनी है। तो देखिए ये कपड़े की चौड़ाई है वो सत्रह इंच की है, तो हमें हमेशा छः इंच के आरूमल है तो सत्रह इंच की चौड़ाई लेनी है। अब देखिए कपड़े को हम डबल करेंगे और यहाँ पे हमारे चार पल्लर होने चाहिए। ये देखिए चार पल्लर हैं।
अब हम नीचे की साइड निशान लगाएंगे, जो खुली वाली साइड है वहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे हम निशान लगाएंगे चार इंच पे। अब इसमें देखिए आपको ध्यान देना है कि हमने यहाँ पे चार इंच पे निशान लगाया है। अगर आप यहाँ पे चाहें तो पाँच इंच पे भी निशान लगा सकते हैं। देखिए चार इंच पे हमने ये निशान लगा के इस तरीके से कटिंग का निशान लगा दिया। अगर आप चाह रहे हैं कि हमें यहाँ पे लंबाई चाहिए तो पाँच इंच पे भी लगा सकते हैं इस तरीके से। कुछ लोगों को यहाँ पे कम पसंद जो बाजू है वो अलग-अलग तरीके से भी कटती है, तो अगर आप चाहें तो यहाँ पे तीन इंच पे भी निशान लगा के कटिंग कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे हम तीन इंच पे लगा लेंगे निशान तो इसका शेप इस तरीके से आ जाएगा। ये देखिए इस तरीके से आ जाएगा। तो आप इस तरीके से भी कटिंग कर सकते हैं, इस तरीके से भी कर सकते हैं, इस तरीके से कर सकते हैं। तो देखिए हम यहाँ पे करेंगे चार इंच पे। तो ये मैंने आपको तीन तरीके से कटिंग करना बताया है कि आप सोच रहे हो कि यहाँ पे हमें चार इंच पे लगाना है या तीन इंच पे लगाना है, वो आप अपनी मर्ज़ी से लगा सकते हैं। तो हम यहाँ पे चार इंच वाली कटिंग करेंगे। अब देखिए आधा इंच हमें आगे की साइड की कटिंग करनी है। अगर आप नए हैं तो आप कटिंग नहीं करेंगे तो भी चलेगा, क्योंकि जो हमारा ये बगली का तीरा है वो हमारा पहले से ही यहाँ पे आधा आधा इंच की कटिंग हो चुकी है, तो इसमें बिल्कुल झोल नहीं आएगी। जब हम ये बाजू लगाएंगे तो हमारी बाजू में बिल्कुल झोल नहीं आएगी। तो जैसे आप नए हैं तो आपको ध्यान रहे, रह, जैसे आपको ध्यान नहीं रहे ये कटिंग करने का तो कोई बात नहीं है, आप इस तरीके से भी लगा सकते हैं। अगर आप कटिंग करना चाहें आधा इंच तो आप देखिए यहाँ पे इस तरीके से कटिंग कर लेंगे। ये जो हमारा ये बीच का निशान है बाजू का, और उसके बाद हम यहाँ पे इस तरीके से आधा आधा इंच इस तरीके से कटिंग कर लेंगे गोलाई में। तो इस पे हमें ध्यान रखना है कि ये हमारा आगे वाला है, आगे की साइड। अगर आप कटिंग ना करना चाहें तो कोई बात नहीं है, आप आगे की साइड ना कटिंग करें, क्योंकि जो ये तीरा है वो हमारा पहले से ही आधा इंच कटिंग हो गया है। तो ये देखिए हमारी इस तरीके से बाजू आ जाएगी और ये हमारी कटोरी है। अगर आप इसकी स्टिचिंग देखना चाहते हैं तो आप प्लीज़ हमें कमेंट करके बताएं, तो मैं आपको इसकी स्टिचिंग भी बताऊंगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।